Alright, so hello insiders, मेरा नाम है असीम और आप लोग देख रहे हो Bodybuilding Insider. तो दोस्तों मैं फाइनली वीडियो लेकर आ चुका हूं जिसके लिए आप लोग वेट कर रहे थे कि भाई men's physique, amateur olympia, जितने भी हमारे जो भी एथलीट्स ने कैसा परफॉर्म करा था उसके अंदर मैं सबसे पहले बात करने वाला हूं भाई। आज इस वीडियो के अंदर मैं डेडिकेटेडली बात करने वाला हूं कि हमारे siddhant jaiswal भाई ने कैसा परफॉर्म किया था। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले शुरुआत करते हैं हमारे siddhant jaiswal भाई की परफॉर्मेंस के बारे में। एंड जब सिद्धांत भाई स्टेज पर आए थे ना, बहुत ही काम वे के अंदर आए थे, एकदम रिलैक्स्ड लग रहे थे, चाहे अंदर से पता नहीं क्या हो लेकिन बाहर से बहुत ज़्यादा रिलैक्स लग रहे थे। एंड ऑडियंस ने एंड जो एथलीट्स थे वहाँ पे उन्होंने रिस्पेक्ट शो करी थी हमारे सिद्धांत भाई को, क्योंकि वो वहाँ पे काफ़ी सीनियर एथलीट थे यार, तो ऑब्वियसली रिस्पेक्ट तो बनती थी। उसके बाद बढ़ते हैं कि हमारे जब नॉर्मल कंपैरिजन होते हैं, जब एथलीट्स वगैरह आते हैं तो उनका नॉर्मल कंपैरिजन हुआ। Then उसके बाद हमारे मेन कॉल आउट वाले कंपैरिजन हुए थे, जिसके अंदर कि हमारे सिद्धांत भाई फर्स्ट कॉल आउट के अंदर आए थे अपनी men's physique क्लास के अंदर, और उसके बाद जजेस ने उनको डेड सेंटर पे रखा था। यानी कि दोस्तों अगर आपको थोड़ा बहुत बॉडी बिल्डिंग के बारे में पता हो, अगर कोई एथलीट डेड सेंटर मतलब अगर बीच में अगर हो कोई अगर स्टेज के अंदर मतलब स्टेज पर, तो जजेस को वो वाला पैकेज काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। चांसेस होते हैं कि उस एथलीट से बाकी सारे एथलीट्स का कंपैरिजन हो रहा था। तो एक तरीके से हमको थोड़ा बहुत आइडिया लग गया कि सिद्धांत भाई की फिजिक की जो मतलब, मतलब जजेस को काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही थी उस men's physique क्लास के अंदर। उसके बाद सीधा दोस्तों हम लोग बात करेंगे कि वो कैसी फिजिक लेकर आए, तो फिजिक के बारे में बात करते हैं भाई। तो भाई फिजिक के बारे में बात करूँ, जो पहली चीज़ जो मैंने नोटिस करी उनकी फिजिक के बारे में, और आप लोगों ने भी शायद करी होगी, जो कई लोगों ने करी होगी, कि सिद्धांत भाई की जो फिजिक थी ना उस पर शाइन नहीं नोटिस हो रही थी, और ऐसा लग रहा था कि बॉडी शेप के अंदर है बट वो वाली शाइन नहीं आ रही थी, और लाइट्स के अंदर वो वाली चीज़ नोटिस नहीं हो रही थी। रेस्ट ऑफ द एथलीट्स के साथ अगर आप लोग कंपेयर करोगे तो वो शाइन ना नोटिस नहीं हो रही थी। तो भाई इसका जो आंसर है वो ये है कि हमारे सिद्धांत भाई ने हमको रिसेंटली अपने इंस्टाग्राम स्टोरी के अंदर बताया था कि एक चीज़ आती है जिससे कि वो शाइननेस आती है फिजिक के अंदर, वो वाला उन्होंने वो वाला मसल जूस करके कुछ आता है, ऐसे करके प्रोडक्ट आता है, वो उन्होंने नहीं लगाया था। तो देखते हैं भाई अगर वो आज लगा कर आते हैं, मतलब फाइनल्स के दिन पर अगर वो, वो वाला प्रोडक्ट लगा कर आते हैं तो शायद बॉडी शाइन करेगी। तो वो वाली चीज़ तो मैंने आप लोगों को क्लियर कर दिया। पर उसके बाद दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि फिजिक कैसी थी। मैं डेफिनेटली ये चीज़ कहना चाहूँगा कि जो फिजिक थी सिद्धांत भाई की, वो लास्ट ईयर जो 2021 का amateur olympia था उससे ज़्यादा इंप्रूव्ड फिजिक थी। ये वाली चीज़ मैंने नोटिस करी थी, और वो पोजेस होल्ड कर रहे थे यार, जो कि लास्ट ईयर इस चीज़ के अंदर उनको प्रॉब्लम आ रही थी। मगर इस साल उन्होंने लग रहा था कि ऑफ सीजन के अंदर अपनी पोजिंग के अंदर उन्होंने बहुत बढ़िया प्रैक्टिस करी थी और वो सारे पोजेस अपने होल्ड कर पा रहे थे। एंड उसके बाद मैंने एक और चीज़ नोटिस करी भाई कि वो क्लीन शेव लुक के अंदर आए थे, एंड क्लीन शेव लुक से ना यार वो प्रोफेशनलिज्म शो हो रही थी मतलब स्टेज के ऊपर जब वो पोजिंग वगैरह कर रहे थे, तो वो चीज़ मेरे को देखकर काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही थी। एंड भाई मैं तो सारी अच्छी अच्छी चीज़ें बात कर रहा हूँ, ये क्या हो गया। तो भाई मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि हमारे एक और एथलीट है जो कि सिद्धांत भाई को बहुत ही बढ़िया चैलेंज और टक्कर दे रहे थे भाई।
तो इनका नाम I believe है शायद रवि चौधरी भाई हैं ये शायद, जो कि सिद्धांत भाई के साथ मतलब साथ ही कम्पीट कर रहे थे। And I believe from the back जो रवि भाई थे उन्होंने बहुत बढ़िया टक्कर दी थी और बहुत बढ़िया कंपैरिजन किया था यार। एंड उनके एब्स और जो उनकी बैक थी बहुत ज़्यादा कह सकते हो कि सेपरेटेड लग रही थी और लेस वॉश्ड आउट लग रही थी अगर मैं कंपेयर करूँ from the rest of the athletes. तो मुझे रवि भाई का जो पैकेज था बहुत ज़्यादा खतरनाक और बढ़िया लगा था। और इनका ब्लैक कलर का आप लोग देख सकते हो, उनका जो शॉर्ट्स हैं इन्होंने ब्लैक कलर की डाल रखी हैं। तो मैं इन, तो मैं इन एथलीट के बारे में बात कर रहा हूँ। एंड दोस्तों आज होने वाला है फाइनल, यानी कि आज होगा हमारे जितने भी men's body building, men's physique, जो भी हमारे एमेच्योर एथलीट्स का आज उसका फाइनल होने वाला है। एंड अगर आज सिद्धांत भाई जो है और टाइट होकर आते हैं और अपनी, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि वाला प्रोडक्ट लगाते हैं, प्रोडक्ट लगा कर आते हैं जिससे कि शाइन आती है बॉडी के अंदर, तो भाई मैं ये ज़रूर कह सकता हूँ कि वो इस अपनी क्लास के अंदर गोल्ड मेडल लेकर आ सकते हैं। और उसके बाद तो वो डेफिनेटली pro card के लिए कम्पीट करेंगे, जो रेस्ट ऑफ the gold जो मेडल लेकर आते हैं एथलीट्स वो साथ में pro card के लिए कम्पीट करते हैं। तो भाई उम्मीद बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है। बाकी यार देखो ये तो मेरे थॉट्स थे यार, मैं जानना चाहूँगा आप सभी लोगों के थॉट्स की आप लोगों को क्या लगता है कि हमारे सिद्धांत भाई ने कैसा परफॉर्म किया, आप लोगों के जो भी थॉट्स ओपिनियंस होंगे उन्होंने रेस्ट ऑफ द एथलीट्स के साथ आपको लगता है कि वो गोल्ड मेडल डिजर्व करते हैं या फिर वो pro card डिजर्व करते हैं। जो भी दोस्तों आपके थॉट्स होंगे, आप लोग या बेस्ट विशेष तो लिखो, एक तो पॉजिटिव इन्वायरमेंट बना कर रखो और अपने थॉट्स ज़रूर मेरे को मेंशन करना, मैं ज़रूर आपके कमेंट्स पढ़ूंगा। एंड दोस्तों और भी वीडियोस आती रहेंगी, हम जो भी हमारे amateur olympia के अंदर जो भी हमारे एथलीट्स वगैरह थे तो उनकी वीडियोस आती रहेंगी, तो आप लोग स्टे ट्यून्ड रहिए। एंड मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए, till then take care and bye.